उत्तराखंड में lok sabha चुनाव के लिए शांतिपूर्ण मतदान कराने को लेकर मुख्य निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर VVRC पुरुषोत्तम एक्शन में हैं। उनके निर्देश पर प्रदेश के सभी जनपदों में निगरानी तंत्र को मजबूत करने के साथ ही विशेष चौकसी बरती जा रही है। इसी क्रम में उत्तराखंड में आदर्श आचार संहिता प्रभावी होने के बाद 16 मार्च से 18 मार्च तक प्रवर्तन एजेंसियों ने 60 लाख से अधिक कीमत की अवैध शराब, मादक पदार्थ और गैर कानूनी नकदी और अन्य सामग्री सीज की है। State nodal officer Manmohan Mainali ने बताया कि बीते 1 मार्च से 18 मार्च तक 7 करोड़ 68 लाख से अधिक कीमत की अवैध शराब, मादक पदार्थ, अनाधिकृत नकदी एवं अन्य सामग्री सीज की गई है। वहीं 11 मार्च को हरिद्वार जनपद में भी 3 करोड़ 34 लाख रुपए कीमत की मादक पदार्थ सीज किए गए थे।